हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हां, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, हम में से कभी भी कोई नहीं जाना चाहता अस्पताल, मगर हमारी लापरवाही कहिए या फिर नॉलेज की कमी के कारण हमें दवाई भी खाना पड़ता है, अस्पताल भी बार बार जाना पड़ता है, आखिर में सर्जरी टेबल की नौबत आ जाती है। तो दोस्तों, एक बात याद रखो कि नेचुरल तरीके से अगर आप अपने आप को फिट रखोगे, नेचर का साथ रहोगे तो नेचर भी आपका साथ देगा। तो आज का जो टॉपिक है दोस्तों, नेचर का सबसे खूबसूरत और बेहतरीन देन वो है नारियल की पानी। नारियल की पानी में इतने फ़ायदे हैं दोस्तों, आप जानकर हैरान रहोगे। नारियल में vitamin, potassium, fibre, calcium, magnesium, खनिज तत्व भरपूर मात्रा में होता है। यही वजह है कि नारियल आपकी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। सबसे अच्छी बात यह है कि नारियल में वसा और कोलेस्ट्रॉल नहीं होता है। अपनी इसी खूबी के कारण यह मोटापे को भी कम करता है। कई बीमारियों के इलाज में भी नारियल काम में आता है। रोज़ एक नारियल का पानी आपके शरीर को हाइड्रेट रखने में मदद करता है और ज़रूरी ग्लूकोज की आपूर्ति भी करती है। सही कहा जाए तो गर्मी में नारियल पानी वैसे भी वरदान से कम नहीं है। नारियल के एंटीऑक्सीडेंट्स और पोषक तत्व आपके शरीर के लिए फ़ायदेमंद तो होते ही हैं, उसके साथ-साथ आपको हमेशा ताजगी भरा जीवन भी नसीब होती है। शरीर की थकान, मांसपेशियों में जो तनाव रहती है, जो मांसपेशी सिकोड़ जाती है, घुटने में किसी को दर्द होती है, मांसपेशियों में दर्द होती है, पैर के नीचे तलुए में जिनको जलन होती है, हमेशा कमर दर्द, गर्दन दर्द लगा रहता है, विटामिन बी और आपका डी थ्री और कैल्शियम की कमी के कारण जो शरीर हमेशा दर्द से पीड़ित होता है और हमें दर्द का एहसास हमेशा करवाता रहता है, अगर आप रोज़ाना एक नारियल का पानी पीते हो, इससे आपको दोस्तों छुटकारा मिलेगा।
एक नारियल में लगभग दोस्तों 200 से 250 मिलीलीटर पानी होती है। नारियल पानी में कम कैलोरी होने की वजह से ये वजन भी घटाता है और इस पानी में पोटेशियम, मैंगनीज, सोडियम, कैल्शियम के अलावा प्रोटीन और फाइबर भी दोस्तों बढ़िया होता है, जिसका फ़ायदा सीधे शरीर और मन दोनों को मिलता है। कहते हैं कि अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हो या उसी दिन भी स्ट्रेस में हो, बहुत एंग्जाइटी लग रही है और आपको डिप्रेसिव फील हो रही है, आप एक बारी नारियल का पानी पी के देखो, आधे घंटे के अंदर आपके अंदर स्फूर्ति आ जाएगी, ताजगीपन आ जाएगी और आप जो अवसादग्रस्त हो उससे आपको निजात मिल जाएगी। इसका अर्थ दोस्तों ये हुआ कि आप चाहे ऑफिस से हो, घर से अगर तनाव में आए हो तो मार्केट में जाकर गुटखा, तंबाकू, सिगरेट, शराब, चाय, कॉफ़ी, ये सब चीज़ लेने के जगह आप एक नारियल का पानी पी के देखो, उसकी खूबसूरती तभी आपको दोस्तों पता चलेगा कि कितना ज़बरदस्त आपको लाभ होती है और नेचुरल है, सेहत के लिए अच्छा है। बाकी जो चीज़ है तंबाकू, सिगरेट, गुटखा वगैरह, ये आपको भरपूर नुकसान देती है और एक एडिक्टेड कर देती है उसके साथ, तो आप बार-बार तनाव में आते हो और बार-बार उस चीज़ का सेवन करते हो। नहीं, आप एक नारियल का पानी डेली लो, आप देखोगे आपका हाई स्ट्रेस लेवल आपका कम हो जाएगी। खास करके मैं उनको सलाह देना चाहूँगा जो लोग रात में ड्यूटी करते हो। रात में कई लोगों को देखा गया है वो अल्कोहल लेते हैं, सिगरेट, तंबाकू और आपका चाय कॉफ़ी की आदत करते हैं। वो उस जगह पे रात की ड्यूटी के समय, चाहे बीपीओ, आईटी कहीं भी काम करते हो, आप एक नारियल पानी पी के देखो, आपको किसी और आलतू फालतू चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसकी सेवन करना नहीं पड़ेगा। सेहत भी अच्छा रहेगा, पेट भी अच्छा रहेगा, एसिडिटी गैस्ट्राइटिस भी नहीं होगा, चिड़चिड़ापन भी नहीं रहेगा। अगर किसी को हमेशा हेडेक, माइग्रेन वगैरह रहता है, वो भी दोस्तों ठीक हो जाएगा। उसके साथ साथ अब एंटी डिप्रेसिव मेडिसिन की आपको कभी भी दोस्तों ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए नारियल पानी दोस्तों काफ़ी मददगार साबित हुआ है। नारियल पानी में मौजूद विटामिन सी, पोटेशियम और मैग्नीशियम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है। बढ़ती गर्मी की वजह से आपको एलर्जी लेवल जो बढ़ जाती है, खुजलाहट वगैरह होती है, वो इससे कम हो जाती है अगर नारियल का पानी पीते हो। और अगर शरीर में जहाँ जहाँ आपको खुजलाहट होती है, एलर्जी है, उसमें अगर इसको लगाते हो, शरीर में आप नारियल का पानी भी लगा सकते हो, जिससे ये आपका ठीक हो सकता है एलर्जी वगैरह। इसमें इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने की काफ़ी क्षमता है। उसको आप रोज़ाना इस्तेमाल करके देखोगे, आपके शरीर में जैसे मैंने पहले बताया स्फूर्ति वगैरह बढ़ेगा, ताजगीपन आएगी और आपका बॉडी में इम्यूनिटी सिस्टम भी अच्छा हो जाएगा। नारियल का पानी आपको ठंडक देने के साथ साथ एनर्जी लेवल को मेंटेन करके दोस्तों रखता है, आपके मेटाबॉलिज्म में सुधार करता है, शरीर के अंदर फ्री रेडिकल्स को बनने में ये रोकता है और आपको एक लंबा समय के लिए यंग रहने में हेल्प करता है। जो लोग नारियल का पानी पीते हैं रोज़ाना आदत करके, उनका ब्यूटी भी निखरता है, उनके अंदर यंगपन हमेशा बना रहता है, उनका स्किन में ग्लो रहता है, बूढ़ापा जल्दी नहीं आता है दोस्तों। ये चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ये इसका अर्थ है कि ये सेहत भी अच्छा देता है, आपका ब्यूटी भी निखारता है। इसके साथ साथ जिनका हमेशा बाल झड़ता है, बाल जल्दी ग्रे हो जाता है, उनके लिए तो दोस्तों लाजवाब चीज़ है, अमृत के समान है दोस्तों। अब इस्तेमाल करोगे दोस्तों तभी जान पाओगे। नारियल के पानी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स इन फ्री रेडिकल्स को दूर करने में दोस्तों मदद करता है, जैसा मैंने आपको अभी पहले बताया। रिसर्च के मुताबिक पाया गया है नारियल का पानी खून से शुगर लेवल को कम कर देता है। इंसुलिन की कमी की वजह से डायबिटीज़ की समस्या होती है। नारियल का पानी इंसुलिन को बढ़ाता है, जिसकी वजह से आपको बाहरी इंसुलिन की ज़रूरत नहीं है। आप इंजेक्ट करके आर्टिफिशियल इंसुलिन लेते हो, उसकी ज़रूरत नहीं होती है। यानी डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी ये रामबाण उपाय है दोस्तों। गर्मी में मुहासे और दाग धब्बे की समस्या काफ़ी बढ़ जाती है। ऐसे में नारियल का पानी मुहासे को दूर करने में आपको मदद कर सकता है। इसका इस्तेमाल आप चेहरे पर फेस पैक की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर चेहरे को धो लो और 20 मिनट के बाद आप फिर नॉर्मल पानी से अपने चेहरे को साफ कर सकते हो। यानी 20 मिनट तक इसको आप चेहरे में लगे रहने दें। इसके इस्तेमाल से दोस्तों पिंपल्स ठीक होता है, यानी आपको इसको पीना है और चेहरे में लगाना है, दोनों काम करना है। जिनको ब्यूटी निखारनी है, चेहरे में दाग धब्बे दूर करना है, पिंपल्स दूर करना है, तो वो पेट को भी ठीक रखें, क्योंकि पेट से जुड़ा हुआ है आपका पिंपल्स वगैरह, इसलिए पेट का एसिडिटी गैस्ट्राइटिस को अगर ठीक रखना है, यहाँ पे जो आपका बहुत ज़्यादा एसिडिक अगर होगा स्टमक, तभी जाके उसका फेस पे असर आएगा, यानी पेट से सीधा फेस आपका जुड़ा हुआ है। तो आप नारियल का पानी पियेंगे और नारियल का पानी चेहरे में लगाएंगे तो दोस्तों ये दो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। नारियल पानी में प्रचुर मात्रा में इलेक्ट्रोलाइट्स होता है। यह ऊर्जा का एक अच्छा स्रोत भी माना जाता है। थकान या कमजोरी लगने पर ताज़ा नारियल का पानी पीने से दोस्तों इसलिए तुरंत लाभ होती है। इससे शारीरिक दुर्बलता भी खत्म होती है। नारियल पानी में प्रोटीन का भी अच्छा स्रोत होता है। जिन्हें मसल्स वगैरह डेवलप करना है, एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, जिम वगैरह में कुश्ती कसरत करते हैं, रोज़ाना जिम एक्सरसाइज करते हैं, उनके लिए एक या दो नारियल पानी ज़रूर पीनी चाहिए। नारियल पानी में विटामिन ई की अच्छी मात्रा होती है, इसलिए इसे रोज़ाना पीने से बाल मजबूत होता है, साथ ही यह घने, काले और रेशमी बनते हैं। इससे बालों का झड़ना भी दोस्तों बंद हो जाती है। रोज़ाना सुबह नारियल पानी पीने से थायराइड हार्मोन संतुलित रहते हैं। इससे मोटापा बढ़ने की दिक्कत भी दूर होती है। यानी जो लोग थायराइड की दवाई के ऊपर निर्भर हैं, वो सुबह सुबह एक नारियल का पानी पीने का आदत जरूर करें। जिन लोगों को पथरी की समस्या है उन्हें नारियल पानी जरूर पीनी चाहिए। ऐसा करने से यूरिन इन्फेक्शन भी दोस्तों दूर होता है, साथ में पथरी गलकर पेशाब नली से बाहर निकल जाती है। जी याद रखें, अगर आपको यूरिन में हमेशा इन्फेक्शन रहती है दोस्तों, सिर्फ पंद्रह दिन से एक महीने के बीच में आपका इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा। यह त्वचा को हाइड्रेट करता है, जिसके कारण आपके त्वचा में नमी बरकरार रहती है और इससे ब्यूटी भी दोस्तों निखरती है। नारियल पानी पीने का सबसे सही टाइम होता है सुबह सात बजे से लेकर दोपहर के बारह बजे तक। इस बीच में अगर आप नारियल का पानी पीते हो तो बॉडी में सबसे ज़्यादा पोषक तत्व अवशोषित होता है। ये चीज़ को आप ध्यान रखिएगा और सब अपने अपने शरीर के हिसाब से इसका इस्तेमाल करिएगा। तो ये सारी जो जानकारी आपको दिया, आप इस्तेमाल करें, नेचुरल चीज़ है, हर जगह मिल भी जाता है। तो हम कई बार सोचते हैं कि यार यार नारियल का पानी जो इतना कॉस्टली है, उसको हम पियेंगे नहीं पियेंगे, कई बार हम सोचते रहते हैं। मगर दोस्तों वही जगह पे तो हम कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह इतना पैसे दे के खरीदते हो, जो फ्रिज से निकाल के पीते हो, इतना आर्टिफिशियल चीज़ है। उसके जगह आप आज से नारियल का पानी इस्तेमाल करो, चाहे आप शहर में हो चाहे आप गांव में हो। दोस्तों इसके साथ साथ ऐसे बहुत सारे टिप्स मेरी किताब में आपको मिल जाएगी, my health in my hand. उसका लाभ जरूर उठाएं, online Amazon से मंगाएं और बहुत ही बेहतरीन किताब है, ढाई हज़ार से ज़्यादा टिप्स है, एक्यूप्रेशर, आयुर्वेदिक होम रेमेडीज, सब कुछ उसके अंदर है। जो लोग ट्रेनिंग लेना चाहते हो हमारे पास आओ। नवंबर 27 से 29 तक हमारा तीन दिन का थर्टीन ग्लोबल प्रोग्राम होने जा रहा है। इसमें रजिस्ट्रेशन करें, एडमिशन अभी चल रहा है। इसके सिवा घर बैठ के अगर कोई सीखना चाहता है, एक्यूप्रेशर की विद्या को समझना चाहता है और सर्टिफाइड होना चाहता है, प्रोफेशनल बनना चाहता है, लोगों की सेवा करना चाहता है, तो डिजिटली हमने 26 घंटे का और 9 घंटे का दो तरह का ट्रेनिंग प्रोग्राम रखे हैं। आप यहाँ से मंगा के भी घर में आप पेन ड्राइव और DVD के माध्यम से भी सीख सकते हो। तो दोस्तों इसी जानकारी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज एक्यूप्रेशर, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। डॉक्टर दरबेश जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद इक्यावन बीमारियों के साथ 26 घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं ट्रेनिंग आठ DVDs एवं चौसठ जीबी का पेनड्राइव के माध्यम से ऑनलाइन अमेज़न पर उपलब्ध है। My health in my hand English एवं हिंदी किताब इक्यावन तथा 101 बीमारियों के इलाज के साथ ऑनलाइन अमेज़न पे उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, DVDs तथा पेन ड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे double eight two double six seven six three zero three. धन्यवाद।